हेलो दोस्तों मैं सोरम बलिक आप सभी का टोपिक स्टेड़े में स्वावित करता हूं दोस्तों MPSI 272 2017 को जीगे कुछ कर सकते हो किसी की हेलफ हो जाईगी दोस्तों चलो स्टीर करता है अली राजपुर किस जिले में बनाय किसों बनाया जाॉप जिले से अलीराजपुर बनाया दोस्तों पेलेंट Voice में किसका अधियन होता है जिवासन का होता है capacity का जाता है अशीरहः गणो Zach की बुरहानपूर जिले में हैं ठीक दोस्तों एंगलो इंडियन में कि अधिक्तम कितनी चिटे होती है दो सीटे अधिक्तम होती है टूलिव बुक किसने लिखी यूँँ हुआ एक चाईनीज लेकक्ते यूँँ वा उन्होंने दर टूलिव बुक लिखी है मटके के अंदर जो पानी होता है वे ठंडे क्यों होता है तो दोस्तों यह question option को देख करके अराम से हो जाता है कैक्टस के में काटे कहां पर होता है पत्यों में होते हैं next पढ़ते हैं संक्राचारिय की गुफा कहां पर है नर्सिंगापुर में है कुछ और किंदो ग्रेओं के आजब कोई उपगरे नहीं है बुद्ध्वय सुक्र के आसपास कोई ग्रे नहीं है कपिल धारजल्परपात करें नर्मदा नदीबार है दोस्तों New India के लेखक अर्विंद अंगडीया अडिंगा सोरी New India के लेखक कौन है अर्विंद अडिंगा सेश्ट क्झा कर नैक्स्ट कुश्षन। दोस्तों तत्या टोपे का को कहा मारा गया था सीव्पूरी में और आपका नेक्स्ट है सिंगाजी बिजली सेंटर कहाँ पर है जबलपूर में ओपी कोली कौन सेसन में राजजयपाल बने तो 2016 बने तो यह आप सभी को पता भी होगा पसीले में क्या होता है पानी मुख्य रूप से सामिल होता है कतर की राजदानी दोगा दोस्तों यह आपकी राजदानी रोज पूछी जा रही है और मैंने आपको बताया भी तक जितने भी इंडिया से टच कंट्री है उनकी राजदानी आप सभी याद कर ले ब्यारी लाल का जनम कहाँ पर हुआ था गवालियर में वह था और नेक्स्ट है आपका 1982 और 1983 में कौन सा अवार्ड स्टार्ट हुआ था तो यह वह था तुलसी सम्मान दोस्तों यह यह कोश्चन अगर आपको अच्छी लेगी तो प्लीज लाइक कर देना दूसरों को जो भी जिसका भी आज एक्जाम था तो प्लीज वह कुश्चन सेयर करने की कोशिज करें तेना दोस्तों